आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि स्पेयर पार्ट्स कहां से लेना। मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि बताया था कि दिल्ली से अगर आप स्पेयर पार्ट्स लाते हैं तो काफ़ी सारे आपको फ़ायदा होगा और दिल्ली से कारोबार किस तरीके से शुरू कर सकते हैं, कितना कॉस्ट लग जाता है।
लेना चाहिए।
हम जब भी स्पेयर पार्ट्स की शॉप ओपन करते हैं तो इसमें कितना हम इन्वेस्ट कर को लेकर जो है मैंने वीडियो में बताया था, तकरीबन वो वीडियो जो है एक साल से अधिक हो चुका है।
इस सकते हैं।
तो गाइज मैंने आप सभी को दिल्ली के करोल बाग सजेस्ट किया। जो अब मार्केटिंग कर रहे हैं, हम जो स्पेयर पार्ट्स ला रहे हैं वो आप कहाँ से ला रहे हैं, क्या हम दिल्ली से ला रहे हैं या फिर पटना से ला रहे हैं या फिर महाराष्ट्र से ला रहे हैं, कहाँ से ला रहे हैं वो आपको बताएंगे।
हम था और अगर
दिल्ली से लाते हैं, दूर दराज से लाते हैं, और या फिर आप अगर अपने नज़दीकी क्षेत्र से डिस्ट्रिक्ट लेवल से लाते हैं, अपने सिटी से लाते हैं तो कितना आपको फ़र्क पड़ जाएगा।
दिखा दिया।
तो चलिए देखिए दिखाते हैं गाइज, हमने जो है अभी एक कार्टून माल मंगाया, तकरीबन इसमें जो है पंद्रह हज़ार रुपये का, ये चौदह हज़ार रुपये का देखिए पूरा बिल बना हुआ हमारा। ये देखिए चौदह हज़ार चार सौ अड़सठ रुपये का ये पार्ट्स है हमारा। और मैं आपको दिखाने वाला हूँ गाइस कि हमने इसमें क्या क्या लिया है। जहाँ तक कि मैं आपको परसेंटेज नहीं दिखा पाऊँगा, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि आ, हमारे वीडियो में सब्सक्राइब जो है मतलब मैकेनिक और कस्टमर सभी होते हैं। तो ये देखिए हमारे पास जो है अभी आ, कुछ रबड़ सेट है जो कि स्टील बर्ड ब्रांड का है और बीस पीस हमने लिया है और उसकी एम आर पी जो है एक सौ बारह रुपये होता है। ये डिस्क क्लच प्लेट फ्रिक्शन यानी कि क्लच प्लेट है आठ पीस का ये, जो कि ये ओरिजिनल वाला है। डिस्क क्लच फ्रिक्शन ये कि किट डिस्क क्लच फ्रिक्शन। तो और यहाँ पे लिखा हुआ है श्री गणेश जी QASIM AUTO नारायणी। ये हमारा जो है मतलब एक बिल है, समझो कि ये कंप्यूटराइज बिल है हमारा। और यहाँ पे जितना भी पार्ट्स है हमने लिया है तो यहाँ पे बिल्कुल आप देख सकते हैं। तो ये देखिए गाइज, हमने जो जो पार्ट्स लिया है वो बिल्कुल अच्छे ब्रांड का जेन्युइन चीज़ हमने लिया है। सबसे पहले आप एयर फिल्टर देख लीजिए, जो कि हम जो एयर फिल्टर चलाते हैं स्टील बर्ड का ही चलाते हैं। स्टील बर्ड आप अगर देखेंगे तो ये बहुत ही जेन्युइन होता है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का होता है। 99% अगर देखा जाए तो लोगों का जो मैकेनिक का जो आ, मानना है कि स्टील बर्ड जो एयर फिल्टर होता है बहुत ही बेहतरीन होता है। ये तकरीबन हमने जो है ये पाँच पीस का ऑर्डर किया था, देखते हैं कितना पीस दिया हुआ है। ये देखिए पाँच पीस इसमें एयर फिल्टर है गाइस। ये Honda Shine B S four वाले मॉडल का, कार्बोरेटर वाले मॉडल का, तो पाँच पीस ये एयर फिल्टर है। और पहले से भी यहाँ पे पड़ा हुआ पड़ा हुआ स्टील बर्ड का देख सकते हैं एयर फिल्टर, और इधर भी यहाँ पे पड़ा हुआ, वहाँ पे पड़ा हुआ है। तो स्टील बर्ड ही अक्सर हम एयर फिल्टर को यूज करते हैं, या फिर ऑयल सील ही क्यों ना हो, जैसे कि हैंडल रबड़ हो गया, ये सब जो है हम स्टील बर्ड का यूज करते हैं। तो ये जेन्युइन प्रोडक्ट होता है, बहुत अच्छा होता है। और ये इसके साथ ही गाइस मैं आपको दिखाऊंगा, ये ऑयल फिल्टर जो देख रहे हैं इंजन के अंदर जो लगता है ऑयल फिल्टर, ये भी आपको स्टील बर्ड का ही मेरे पास मिलेगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे फैन फेम फेम का ये साइड मिरर इंडस्ट्रीज लिमिटेड, इसका जो साइड गिलास जो देख रहे हैं जिस ब्रांड का, फेम ब्रांड का, ये आप लोगों को पता होगा कि टीवीएस कंपनी जो है इस ब्रांड का जो है अपने उस बाइक में लगा कर देते हैं साइड गिलास को, या फिर हेडलाइट हेडलाइट को, या फिर वायरिंग कॉम्बिनेशन स्विच, ऐसे बहुत चीज़ है इस ब्रांड का आता है जो कि पहले से लगा कर देते हैं।
है।
ये देखिए स्टड का जो है ये जेन्युइन लॉक है गाइस, ये जेन्युइन लॉक है स्टड कंपनी का। ये हमने पाँच पीस मंगाया है। ये फोनिक्स का तो हेडलाइट बल्ब आपको पता ही है कि फोनिक्स का सबसे ज़्यादा लोग यही डालते हैं। मार्केट में जो ज़्यादा उपलब्ध होता है जिस ब्रांड का वही जो है हम लोग को मिलता है। फोनिक्स जो आप बल्ब देख रहे हैं ये होता है सुप्राजीत कंपनी का। ये देखिए सुप्राजीत इंजीनियरिंग लिमिटेड। इसी ब्रांड का अगर आप कोई केबल लेंगे तो आपको बहुत ही बेहतरीन मिलेगी गाइस, मैं आपको बता दे रहा हूँ। केबल तो मैंने एक बार यूरो का लिया था, लेकिन ये केबल अब ख़त्म करके जो है धीरे धीरे हम केबल जो हम ला रहे हैं सुप्राजीत को गिराएंगे या फिर ओरिजिनल गिराएंगे या हम ए एस के का गिराएंगे। ए एस के बहुत ही, ये दोनों जो प्रोडक्ट का बहुत ही नंबर वन क्वालिटी का आता है, ये एस के केबल और ये सुप्राजीत केबल, ठीक है। ये देखिए गाइस ये क्लच प्लेट है बजाज पल्सर बाइक का, हमने बिल्कुल ओरिजिनल मंगाया है। इसकी एम आर पी देखिए सात सौ बाईस रुपये है। Pulsar bike B S four B S six में इसे आप डाल सकते हैं। और ये पाँच पीस का क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट शायद दो पीस होगा। अब यहाँ पे देखिए गाइस हमने होंडा का जो है इतना सारा, ये होंडा का देख सकते हैं, ये सभी क्लच प्लेट है होंडा शाइन बी एस सिक्स कह के। ये देखिए इसका एम आर पी देख लीजिए, एक पीस का कितना होता है। एक पीस का जो एम आर पी एक सौ पचासी रुपये है। ये शाइन बी एस सिक्स मॉडल का है और एक बाइक में जो है करीब चार पीस लगता है गाइस। ये देखिए चार पीस लगता है, जो मैंने दो बाइक का मंगाया है, आठ पीस है इसमें। और पहले से भी यहाँ पे क्लच प्लेट मेरे पास रखा हुआ है, ये देख सकते हैं। और ये है C D Honda C D one ten bike का। यहाँ पे क्लच सेंटर हब ये सब चीज़ें जो है गाइस जेन्युइन रखा हुआ है मेरे पास। तो यहाँ पे और भी चीज़ें आपको दिखा दे रहे हैं। ये क्लच प्लेट देखिए T V S Apache R T R के लिए, Apache R T R one sixty one eighty के लिए की क्लच प्लेट होता है नौ सौ चौदह रुपये एम आर पी अभी तक चल रहा है, जो कि ये बारह दो हज़ार बाईस का माल है। ये देखिए बिल्कुल जेन्युइन है गाइस। और ये प्रोडक्ट पहले से भी रखा हुआ है, एडवांस में हम आ, रखते हैं लेकर। ये देखिए पहले से भी मेरे पास है अपाची आर टी आर वाला क्लच प्लेट। ये देखिए ये दो तीन मिला के जो है ये तीन हो गया। और ये गाइस ये होंडा शाइन बाइक के लिए, ये देखिए क्लच प्लेट होंडा शाइन का जो क्लच प्लेट है, ये दो क्लच प्लेट है। इसका एम आर पी होता है छः सौ छियालीस रुपये। इसका भी एम आर पी अभी नहीं बढ़ा है रेट। और ये पल्सर का जो मैंने दिखाया था ये दो पीस हमने मंगाया है, तो ये दो पीस मैं रख देता हूँ इधर। और इसके साथ ही गाइस ये देखिए चैन स्पॉकेट, ये रोलन ब्रांड ब्रांड का चैन स्पॉकेट है, जो कि ये होंडा शाइन एस पी एक सौ पच्चीस एक ही बाइक का है।
ये दोनों एक ही।
दो पीस हमने होंडा शाइन का मंगाया था और इससे पहले भी देखिए यहाँ पे रखा हुआ है होंडा शाइन कह के यहाँ पे एक पीस पहले से भी रखा हुआ है। तो एडवांस में हमेशा हम दो तीन पीस रखते हैं, ये कोई होलसेलिंग के लिए नहीं।
ये पार्ट्स जो हम फंसा रहे हैं ये कोई होलसेलर के लिए नहीं गाइस, सिर्फ कस्टमर के लिए। कस्टमर के लिए ही हम इतना उपलब्ध रखते हैं। वर्कशॉप अभी मेरा इतना चलता है, दूर दराज से जब लोग मेरे पे विश्वास करके आते हैं, कोई भी गाड़ी का क्लच प्लेट बदलना रहे, कुछ भी बदलना रहे, तो वो जेन्युइन समझ के मेरे पास आते हैं। तो मैं उसके साथ धोखा नहीं करना चाहता, इसलिए मैं एडवांस में रखता हूँ सभी चीज़ें कि जब भी वो मेरे पास आए तो मैं उसके बाइक के इंजन में बिल्कुल जेन्युइन चीज़ ही डालूँ। ये देखिए क्लच सेंटर हब है पल्सर बाइक के लिए, क्लच सेंटर हब है, कोई नहीं कह सकता कि ये डुप्लीकेट है। यहाँ पे पहले से भी बजाज बाइक का जो है ब्रेक शू वगैरह, क्लच प्लेट वगैरह ये सब रखा हुआ है, यहाँ ऊपर भी रखा हुआ है। ये ओवर स्टॉक के लिए हम हमेशा रखते हैं कि जब भी हमारे पास दो बाइक आ जाती है तो मैं उसी दिन उस दोनों बाइक की सर्विस कर कर सकता हूँ। ये एक स्पॉकेट जो है ये S P one twenty five B S six bike का है और इससे पहले से भी यहाँ पे जो है एक पीस रखा हुआ है। ये साइड मिरर है, देखिए फैम ब्रांड का दिया है मुझे। और इससे पहले जो यहाँ पे रखा हुआ है ये अपाची आर टी आर ये सब जो है मिंडा का मिलेगा, वैरो का मिलेगा, फैम का मिलेगा, ये तीन कंपनी का है। और ये दो टाइमिंग चेन हमने मंगाया है रोलन का, जो कि स्टार सिटी प्लस बाइक का अलग होता है। स्टार सिटी प्लस रेडियन एक सौ दस सी सी कह के आपको अलग टाइमिंग चेन लेके रखना होगा, ठीक है। ये हमने मंगाया। और ये देखिए गाइस, आपको लगता होगा कि मैं वर्कशॉप में जो पार्ट्स रखा हूँ ये सब सिंपल है, ये सिंपल नहीं है, बिकता जाता है बिकता जाता है, हम एडवांस में रखते जाते हैं। देखिए यहाँ पे जो क्लच प्लेट देख रहे हैं, यहाँ पे सेंटर हब रखा हुआ है, टाइमिंग चेन रखा हुआ है, जितना भी जेन्युइन होता है इंजन के अंदर का वो हमने यहाँ पे रखा है।
सुपर
और ये देखिए हमने फिर से जो है पांच क्लच प्लेट जो है हीरो का स्प्लेंडर मॉडल वाला जो है हमने लेकर आया, सुपर स्प्लेंडर कह के देखिए सात सौ दस रुपये ये सुपर स्प्लेंडर बाइक का है।
मॉडल।
अच्छा ये एक पीस है, हाँ दो पीस सुपर स्प्लेंडर बाइक का है और तीन पीस है स्प्लेंडर प्लस बाइक का। स्प्लेंडर प्लस वाला तीन सौ बिरानवे रुपये का है, क्लच प्लेट पूरा सेट अट्ठानवे रुपये पर पीस पड़ जाता है। और ये सात सौ दस रुपये का पूरा सेट है, ये एक मतलब एक सेट, ये कैटेसी जो मॉडल होता है ये सुपर स्प्लेंडर ग्लैमर हो गया, उस बाइक का ये क्लच प्लेट हुआ। और भी चीज़ें मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे सेल्फ कार्बन है, ये मेरे पास वैरो का है, सिलेंडर किट वहाँ पे जेन्युइन रखा हुआ है हीरो का, super Splendor, Passion Pro, H F Deluxe, Honda Shine, Dream Yuga, ये कह के सभी चीज़ जेन्युइन है। और इधर जो स्विच इग्निशन स्विच वगैरह होता है सभी जो है uno minda का है।
तो चलिए इस वीडियो में हमें ये नहीं बताना था कि मतलब मेरे पास किस किस ब्रांड का पार्ट्स है, मुझे सिर्फ ये बताना था वीडियो में कि आप कहाँ, आप जो है पार्ट्स जो लेंगे कहाँ से लेंगे। तो अभी जो हमारे वर्कशॉप में इतने सारे जो पार्ट्स देख रहे हैं, इसमें समझो कि सेवेंटी परसेंट सेवेंटी परसेंट जो पार्ट्स है हमारा वो हमारे सिटी का है। हमारा जो सिटी पड़ता है, जैसे गोड्डा ज़िला पड़ जाता है, लेकिन मैं गोड्डा से कारोबार नहीं करके मैं अभी भागलपुर से कारोबार कर रहा हूँ। भागलपुर हमारे यानी कि बॉर्डर पड़ जाता है, भागलपुर ज़िला जो है हमारा यहाँ से बिहार जो पड़ता है बॉर्डर पड़ जाता है। हम झारखंड के गोड्डा ज़िला के नरैनी से हैं, जो कि हनवारा के एरिया में पड़ता है। हनवारा के बाद बिहार पड़ जाता है और वहाँ से फिर सनौला होते हुए जो है भागलपुर रास्ता गया हुआ, जो भागलपुर सिटी पड़ जाता है। तो यहाँ से क्या है कि भागलपुर मार्केटिंग करने में मुझे बहुत ही आसान होता है। भागलपुर से डायरेक्ट जो है ट्रांसपोर्ट हमारे वर्कशॉप से होते हुए गुजरता है, डेली डेली ट्रांसपोर्ट जो है गुजरता है। यही चीज़ अगर मैं अपने डिस्ट्रिक्ट से कारोबार करना चाहूँ, जैसे कि गोड्डा ज़िला पड़ जाता है या फिर देवघर जैसे बड़ा शहर हो गया, वहाँ से अगर हम कारोबार करना चाहें तो हमारे वर्कशॉप तक जो है कोई भी ट्रांसपोर्ट नहीं आती है। वहाँ से अगर लेना चाहें तो कोई बस से जो है जो है डोर टू डोर करके हमें यहाँ पे लाना होगा। गोड्डा से अगर हम लाएंगे, देवघर से लाएंगे तो देवघर से लाते हैं तो पहले गोड्डा, गोड्डा के बाद महागमा, महागमा के बाद फिर नरैनी आएगा। गोड्डा से लाते हैं तो फिर पहले महागमा, महागमा के बाद नरैनी आएगा। लेकिन हमें ये नहीं करना है, हमें जो मार्केटिंग करना है, हमें जो कारोबार संभालना है अपना, हम ऐसे जगह से पार्ट्स परचेज करें, हम ऐसे जगह से पार्ट्स परचेज करना चाहते हैं कि हमें घर बैठे मिल जाए, हमें ज़्यादातर दौड़ना ना पड़े। जैसे कि भागलपुर से जब हम ऑर्डर करते हैं, फ़ोन पे मैंने ऑर्डर किया, माल मेरा दूसरे दिन आ जाता है, तीसरे दिन मेरा आ जाता है, सप्ते में करीब दो बार मेरा ऑर्डर जाता है माल, ठीक है। हम दिल्ली से भी अगर लेना चाहें तो मुझे आसान पड़ेगा, दिल्ली से डायरेक्ट भागलपुर, भागलपुर से डायरेक्ट हमारा जो है यहाँ पे हमारे वर्कशॉप तक पहुँच जाएगा। लेकिन पता है कि टेंशन गाइज क्या होता है, यहाँ से दिल्ली जो है हमारा बारह सौ तेईस किलोमीटर दूर है। और दिल्ली में क्या है कि दिल्ली में कितनों भी अगर हम दस दुकान पकड़ लेंगे तो उससे दोस्ती यारी या फिर पहचान जो है हम इतना जल्दी नहीं बना पाएंगे जितना कि हम जल्दी अपने नज़दीक के शहर वालों से बना सकते हैं, होलसेलर से। तो भागलपुर क्या है कि बगल में है, अगर हम यहाँ से ऑर्डर नहीं दे सके तो हम कभी-कभी जाकर भी कुछ माल ले सकते हैं और बहुत ही आसानी होता है कि यानी कि मार्केटिंग करने में। हम अगर चाहें तो अगर बीस हज़ार का माल लेते हैं उसमें पंद्रह हज़ार भी दे देंगे और पाँच हज़ार बाकी रहता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन दिल्ली से क्या होता है कि जल्दी से ये सब मुमकिन नहीं होता है। हाँ, मानता हूँ कि अगर आप काफ़ी दिनों से कारोबार कर रहे हैं, साल दो साल से कारोबार कर रहे हैं, छः महीने से कारोबार कर रहे हैं, एक दो वर्ष एक होलसेलर से अगर आप दस दस बार माल मंगा चुके हैं तो हो सकता है वो आपके ऊपर भरोसा करे। लेकिन गाइस भरोसा जल्दी से हमें खुद नहीं होता है कि भाई मैं पैसे भेजूंगा, वो माल मेरा भेजेगा या नहीं भेजेगा, हो सकता है मेरा ट्रांसपोर्ट पकड़ा जाए। इसके लिए पक्का बिल बनवाना पड़ता है। कच्चा बिल पे काफ़ी ज़्यादा हमें जो है संदेह होता है कि मेरा माल ऐसा ना हो कि रास्ते में पकड़ा जाए। अगर पकड़ा भी जाता है तो उसका जवाबदेही जो है आपका वो जो ट्रांसपोर्ट वाला होता है वो नहीं हो पाएगा। अगर जीएसटी बिल के साथ आप हैं तो फिर आप पक्के बिल पर मंगाएंगे तो आपका जवाबदेही यानी कि ट्रांसपोर्ट वाले का जवाबदेही हमेशा रहता है। तो हम आखिर दिल्ली को छोड़कर अपने नज़दीक से कारोबार क्यों शुरू किए हैं? इसलिए शुरू किए हैं कि यहाँ पे जो है हमें ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ा। दिल्ली से जो है अपने नज़दीकी शहर से जो हम पार्ट्स लाते हैं ज़्यादा कोई परसेंटेज का अंतर नहीं पड़ा मुझे। तो आपको बता दें, अगर मुझे दिल्ली में किसी भी पार्ट्स पे अगर 20 परसेंट मिल रहा है तो वो हमें जो है भागलपुर में करीब पंद्रह अठारह परसेंट में आप हमें मिल जाता है। किसी परसेंट किसी पार्ट्स में अगर चालीस परसेंट मिल रहा है तो वो हमें पैंतीस परसेंट में मिल जा रहा है। कोई अगर साठ परसेंट में मिल रहा है तो वो हमें जो है यहाँ पे पचास परसेंट में मिल जा रहा है। जैसे केबल होता है, पार्ट्स होता है, इंजन का पार्ट्स होता है, जेन्युइन होता है। ऐसे मैं आपको नाम धरा के नहीं बोलूँगा क्योंकि सभी तरह के इसमें आ, मेरे जो वेवर्स हैं सभी तरह के होते हैं। जब आप इस लाइन में जुड़ेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा, खुद होलसेलर जो है आपको बता देगा जेन्युइन जो है इसका परसेंटेज कितना होना चाहिए। ठीक है, तो मैं अपना पर्सनल चीज़ लीक नहीं करना चाहता हूँ, ये सभी का जो है मतलब पर्सनल मामला है, तो मैं आपको ये चीज़ नहीं बताना चाहता। जब आप इस लाइन में आएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब दोस्तों ये है कि अगर आप दूर दराज से मंगाते हैं तो आपको ज़्यादा नहीं, मतलब पाँच दो परसेंट का ही अंतर पड़ेगा, इससे ज़्यादा अंतर नहीं पड़ेगा। अगर आप कोई लोकल चीज़ पूरा डुप्लीकेट लेते हैं, जैसे हीरो का डुप्लीकेट हमें मंगाना है तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा छूट मिल सकता है, लेकिन हमें वो काम नहीं करना है। अगर आपको ये काम करना है तो आप एक बार ज़रूर वहाँ पे जा सकते हैं ऐसी जगह पर। तो मेरा कहने का मतलब गाइस इस वीडियो में यही था कि आप जो कारोबार करेंगे आप पहले नज़दीक से शुरू कीजिए। जब पहली बार आप शुरू करते हैं, कोई भी होलसेल पार्ट्स रखते हैं, होलसेलिंग करना चाहते हैं, दस मिस्त्री को आप माल देना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले जो है अपने सिटी से कारोबार शुरू कीजिए। आप उनसे कहिए मैं आप आपके शॉप से करीब एक दो लाख रुपए का माल लूँगा और बराबर लेता ही रहूँगा, तो आपको जो है मात्र दो परसेंट रख के वो माल दे देगा। तो आप यहाँ से पहले शुरू कीजिए। जब आपके शॉप में जो है काफ़ी ज़्यादा माल इकट्ठा हो जाएगा तो फिर धीरे धीरे आपको खुद पता चल जाएगा कि हमें जेन्युइन चीज़ कहाँ से लेना है, कहाँ पर किसका डिस्ट्रीब्यूटर है, कहाँ से क्या माल लेना है। तो ये सब चीज़ें जो है ना गाइज धीरे धीरे मालूम पड़ जाता है। तो I hope ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। इस चैनल में पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thank you दोस्तों।